तो आज थी हमारे घर पे रुद्राभिषेक की पूजा, जिसके लिए हम लोग तैयार होकर बैठे हैं एंड पंडित जी आ गए हैं। थोड़ा बहुत तैयारी बाकी था तो उन्होंने बोला दस मिनट के बाद आइए। तब तक मैंने यहाँ पे छोटा सा वीडियो शूट किया। और ये है हमारे हस्बैंड जी, उठ ही नहीं रहे हैं यहाँ से, तो <laughs> मैं इनके लेटे लेटे ही वीडियो ले रही थी। तो मैंने पहना था ग्रीन कलर का साड़ी। ये साड़ी मुझे मिली थी थ्री हंड्रेड में एंड मैंने इसको लिया था दादरी, यहाँ पे एक जगह है वहाँ पे बहुत अच्छा सामान मिल जाता है, वहीं से लिया था।
अश्वनी नक्षत्रे चंद्रमा मेष राशि स्थिते समस्त गुण ग्रह गण विशेषां विशेषतायां शुभ पुण्यतिथौ सप्तमी तिथौ यजमानस्य नाम अपना नाम
तो पंडित जी ने भी हम लोग को बुला लिया है और पूजा स्टार्ट हो रही है। रुद्राभिषेक पूजा क्या होती है, भोलेनाथ का दूध से अभिषेक कराना होता है। ये पूजा चलती है चार से पाँच घंटे तक। तो ये Makeup वगैरह में तो काफ़ी प्यारी लग रही थी, लेकिन जैसे पूजा समाप्त हुआ एंड काम वाम करते करते पूरा बहुत बुरा हाल हो गया था।
गोत्र सपत्निकोऽहं सपरिवारस्य इष्टमित्रोऽहं बन्धुबान्धव सहितं समस्त परिवार।
कैसा हाल हुआ था वो आपको मैं दिखाती हूँ वीडियो में। और उसको रिमूव करने के लिए आप घर पे बहुत ही इजी तरीके से अपने Makeup को रिमूव कर सकते हो, अपनी स्किन को ग्लोइंग सॉफ्ट स्मूथ बना सकते हो Makeup रिमूव करने के बाद से।
भैरवाय नमः, शूलपाणे नमः, ईशानाय नमः, महेश्वराय नमः।
हाँ, Makeup रिमूव करते टाइम आपको ख़ास बातों का ध्यान रखना चाहिए, जैसे कि Makeup को डायरेक्ट आपको फेस वॉश से या फिर साबुन से नहीं रिमूव करना चाहिए।
कृताः देव देवा युञ्जतन्यत्वाना समन पुरुषं सुम यज्ञेन यज्ञमजयन्त देवास्तानि धर्माणि प्रथमान्यासान् ते नाकं महिना महिमानः ततश्च तत्र पूर्वे साध्याः सन्ति देवा।
इससे क्या होता है कि आपको फेस पे छाई और बहुत सारी चीज़ों का प्रॉब्लम हो जाता है, स्किन ड्राई हो जाती है, खिंचने लग जाती है, जल्दी झुर्रियाँ, बुढ़ापा, एजिंग आ जाता है। तो मैं आज आपको क्लियर करने वाली हूँ Makeup रिमूव करने के लिए किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए और क्या क्या कैसे कैसे आपको अपना Makeup रिमूव करना और स्किन केयर कैसे करनी चाहिए Makeup रिमूव करने के बाद से।
ठीक है। ओम हरि ओम भगवते शाम्ब सदाशिवाय नमः।
तो ये हैं भोलेनाथ और इनको हमने इस तरीके से चढ़ाते जा रहे थे फूल वगैरह, माला वगैरह।
पुष्पं पुष्पमाल्यां च समर्पयामि। माला माल्यादीनि माला सुगन्धीनि मालात्यादीनि भक्तितः मया एतानि पुष्पाणि गृहाण परमेश्वर।
तो ये मेरा बेटा था जो वीडियो छोटी छोटी क्लिप्स ले रहा था, तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर दी जाए।
भगवते श्री शाम्ब सदाशिवाय नमः।
भोलेनाथ की कृपा थोड़ी सी आप लोग पे भी हो जाए। आप लोग प्लीज़ सपोर्ट कीजिए, वीडियोज़ को देखिए, शेयर कीजिए और जो भी पार्लर से रिलेटेड चीज़ें होती हैं जो नहीं समझ में आती हैं वो आप मुझसे पूछ सकते हो कमेंट बॉक्स में, जो कि मैं बारीकी से कोशिश करूँगी कि एक एक चीज़ स्टेप बाय स्टेप आप लोग को बता पाऊँ।
पुष्पं पुष्पमाल्यां च समर्पयामि। एक एक फूल भी रख दो। बिल्वपत्र ऐसे यहाँ रखना, लाल फूल यहाँ रखना चाहिए। ये समझना चाहिए वो अर्घा के साथ जुड़े है, माता रानी के जुड़े हैं।
और ये है गुलाब का फूल, ये हम चढ़ा रहे थे यहाँ पे, तो एंजॉय कीजिए।
आदिशक्ति जगदम्बा।
तो यहाँ पे मैंने कर दिया था वीडियो को फास्ट, क्योंकि यहाँ पे वीडियो हो रही थी काफ़ी ज़्यादा लंबी और पूजा तो आपने एंजॉय की। एंड लाइव आके भी मैं जब पूजा होती थी तो लाइव भी आया था मैंने, अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा तो जाके चेकआउट कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
Hi everyone, welcome back to my channel. मेरा नाम Preet Tiwari है और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ, जैसे कि आज हमारे घर में रुद्राभिषेक का पूजा था और पसीने से सुबह से शाम हो गई पूजा करते करते और बहुत ज़्यादा बुरा हालत हो रखा है। Makeup का हाल देख रहे हो, ऐसे पूरा निकल रहा है क्योंकि यहाँ पे लगा हुआ था बभूत तिलक वगैरह, जो कि पसीने की वजह से इधर से पूरा फैल गया था। और Makeup रिमूव करने का जो घर पे इजी ट्रिक है वो बताने वाली हूँ। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। Makeup रिमूव करने का बेस्ट तरीका है, अगर आप घर पे Makeup रिमूव कर रहे हो तो क्लिनजिंग मिल्क सबके घर में मिल जाती है, तो आप क्लिनजिंग मिल्क से अपने Makeup को रिमूव कर सकते हो। और साथ ही अगर आपके फेस पे ज़्यादा डर्ट है, गंदगी है, तो आप ग्लिसरीन ऐड कर सकते हो उसमें। मैंने मंगाया था गुलाब जल स्प्रे वाला बोतल, ऑनलाइन मंगाया था, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। बट ये पूजा में से गुलाब जल थोड़ा सा बचा हुआ था, ये वाला, तो इसको पहले फेस पे अच्छे से अप्लाई करेंगे।
ओके, तो अगर आप Makeup रिमूव कर रहे हो और सोच रहे हो कि डायरेक्ट फेस वॉश या साबुन यूज नहीं करना है, या फिर डायरेक्ट हम लोग फेस वॉश या साबुन यूज करते हैं तो Makeup तो हमारा रिमूव हो जाता है, लेकिन जो Makeup के साइड इफेक्ट होते हैं वो हमारे स्किन पे दिखने लग जाते हैं, जैसे कि कालापन आ जाता है, सांवलापन आ जाता है, डेड स्किन आ जाती है और चेहरा जो होता है वो ग्लोइंग नहीं रहता है। Makeup डायरेक्ट फेस वॉश या साबुन से रिमूव करने के ये बहुत ही हार्मफुल नतीजे मैंने देखे हैं काफ़ी सारे। स्किन पे छाइयाँ आ जाती हैं या फिर ड्राइनेस आ जाता है या फिर आपका जो ग्लो होता है वो धीरे धीरे चला जाता है। तो जब भी आप Makeup कर रहे हो उसको रिमूव इस इन नेचुरल तरीक़ों से कीजिए, डायरेक्ट फेस वॉश या साबुन यूज़ मत कीजिए। अगर आपके पास ये क्लिनजिंग मिल्क वगैरह नहीं है तो आप कोकोनट ऑयल को फेस पे अप्लाई कीजिए, अच्छे से मसाज कीजिए, फिर किसी कॉटन कपड़े से पोंछ दीजिए। उसके बाद आप फेस वॉश अप्लाई करके और मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर लो तो आपका जो स्किन है वो ख़राब नहीं होगा। और घर पे ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा लोगों को। तो अभी ले रही हूँ मैं ग्लिसरीन। ग्लिसरीन का काम होता है स्किन के अंदर तक घुस के डेड स्किन को बाहर निकालना, सॉरी डर्ट को बाहर निकालना। ग्लिसरीन से ऐसे मसाज करना है। फिर हम लोग लेंगे क्लिनजिंग मिल्क और अच्छे से मसाज करेंगे। ये थ्रेडिंग आईब्रो आईब्रो थ्रेडिंग करने का जो सही तरीका है फॉर बिगिनर्स, यानी कि जो सीख रहे हैं उनके लिए, या फिर जिनको बिल्कुल नहीं आता है उनके लिए। कल की वीडियो मैंने अपलोड की थी, धागा कैसे पकड़ते हैं, कि किन किन चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो कस्टमर को पेन नहीं होगा। कट बिल्कुल प्रॉपर तरीका, सही तरीका क्या होता है क्लिनजिंग मिल्क अप्लाई करने का, वो मैंने बताया है, तो आप जाके चेकआउट कर लीजिएगा। क्लिनजिंग मिल्क स्क्रब कैसे यूज करते हैं, मसाज कैसे करते हैं, हर एक चीज़ मेरे चैनल पे डे बाय डे जा रही है Beauty parlour course में, तो आप देखिए और सीखिए। फिर भी कोई डाउट रहता है, कुछ नहीं समझ में आ रहा है तो आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं बहुत पूरी कोशिश करूँगी कि मैं आपको पूरा बारीकी से एक एक चीज़ क्लियर करूँ ताकि आप लोग को कोई भी दिक्कत ना हो। आप घर पे बैठ के ऑनलाइन Beauty parlour का कोर्स सीख सके सीख सके। ये जो मेरे हाथों में लगी है, रील्स में भी काफ़ी ज़्यादा दिख रहा था, तो ये है महावर, हम लोग के यहाँ पे लगाया जाता है, पैरों में पूजा पाठ होता है। तो जो सुहागन औरतें यानी कि जिनकी शादी हो गई है, मैरिड वुमेन मैरिड वुमेन्स पैरों में महावर लगा के ही पूजा पे बैठती हैं, ये मतलब अच्छा माना जाता है। तो वही मैंने लगाया था, तो मेरे हाथों में पूरा फैल गया है। तो पाँच मिनट तक आपको इस तरीके से क्लिनजिंग मिल्क को अपने स्किन पे लगाना है, जहाँ जहाँ आपने Makeup अप्लाई किया था वहाँ वहाँ पे।
अगर आपके पास कोई मॉइस्चराइजर नहीं, कुछ भी नहीं है, तो Simple कोकोनट ऑयल तो सबके पास होता है। कोकोनट ऑयल आपको ऑल स्किन टाइप होता है, ड्राई ऑयली सभी स्किनों पे चल जाएगा, नॉर्मल स्किन पे भी। तो कोकोनट ऑयल से भी आप अपना Makeup रिमूव कर सकते हैं। तो अच्छे से मेरा आईब्रो का Makeup, सॉरी आईब्रो सब पूरे फेस का Makeup निकल चुका है। गया है। तो ये गुलाबरी का गुलाब जल था जो कि मुझे सूट नहीं करता है, तो मैंने इसको वापस से साफ़ कर दिया और फिर टॉवल से पोंछ लूँगी। मैंने सोचा मेरे स्किन में जलन क्यों फील हो रहा है। गाइस तो माइक वो बाद में ऐड करना पड़ेगा। तो मैंने साफ़ कर लिया है एंड मैं अप्लाई करूँगी लैक्मे का पीच। तो मैं अप्लाई कर रही हूँ लैक्मे का पीच मिल्क मॉइस्चराइजिंग क्रीम।
तो आप घर पे ही बहुत आसान तरीके से अपने फेस को क्लीन कर सकते हो, Makeup को रिमूव कर सकते हो विदाउट मेकअप रिमूवर से, एंड अपने फेस को glowing soft soft and smooth smooth बना सकते हो। तो किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए Makeup को रिमूव करते टाइम, अगर आप घर पे ही रिमूव कर रहे हो, सभी लोग घर पे ही रिमूव करते हैं विदाउट मेकअप रिमूवर, अगर आपके पास मेकअप रिमूवर नहीं है तो। मैं हो गई अभी पूरी तरह से कंफर्टेबल एंड मैं चूड़ियाँ भी निकाल दूँगी, मैंने कपड़े भी चेंज कर लिए हैं। तो आज के लिए इतना ही। अगर इसी तरीके की इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखनी है आपको, ईजी हेल्पफुल, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और मुझे ऐसी सपोर्ट करते रहिए ताकि और भी ईजी वे में आपको पार्लर का कोर्स स्टेप बाय स्टेप मैं बताते रहूँ। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए, बाय बाय।